हालेलुया, सबको मेरी और से जैम सी की, इस ब्रदर का नाम सुखवंत सिंगे, जे अमरे सर वल्ला गाउं के रहने वाले हैं, इस ब्रदर की गवाई जे है, पांच साल से इस ब्रदर को इनफेक्शन की प्रॉबलम थी, जिसका जे ब्रदर इलास करवा रहे थे, और जे मैडि ब्रदर अपना कामकाज भी छोड़ चुके थे, और जे बैड की उपर थे, और इतनी हालत खराब हो चुकी थे, जिसके कान जे ब्रदर बहुत परिशान हो चुके थे, तो जे ब्रदर इक डॉक्टर के पास गे, और डॉक्टरों ने इनको बताया कि आप अपना एक्सरा कर जब इस ब्रदर ने एक्सरा करवाया, तो उस एक्सरे में इनकी जो इन्फेक्शन की प्रॉब्लम थी, बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी थी, जिसके कान इनके फेफडों में रेशा आ चुका था, और शाती के उपर था, जिसके कान इनका पेड भी फूल चुका था, और इस ब्रदर को सांस लेने में भी बहुत प्रॉब्लम हो चुकी थी, तो डॉक्टरों ने बताया कि जो आप मैडिसन ले रहे हो, अब उससे आपका काम नहीं होगा, आपको एडमेट होना पड़ेगा, तो इस ब्रदर ने बताया कि अभी मेरे पास पैसे नहीं है, आप तुब समाचार लेकर इनके पास आए, फिर जे ब्रदर आरार मनिस्टरी में आए और इस ब्रदर ने संड़े की मेटिंग को अटेंड किया, और प्रभू के बड़े बड़े कामों को सुना, और इस ब्रदर की अंदर भी विश्वास आ गया, और प्रभू के दास दुखन और बिमारों के लिए प्रात्ना कर रहे थे और इस ब्रदर के उपर भी लेहन प्रात्ना होई और उस समय इस ब्रदर के जीवन में जो परमेश्वर ने बड़ा काम किया और एक अफते के बाद ही इस ब्रदर ने अपने रिपोर्ट्स करवाई और वो रिपोर्ट्स एक्तम न आज ये ब्रदर बिल्कुल फ्री हैं, आज इनके जीवन में कोई भी प्रॉबलम ही जो इनको सांस लेने में दिक्कत आ रहे थी. आज परमेशुवर ने उस प्रॉब्लम से इनको बिल्कुल अच्छा कर दिया है आज ये ब्रदर अपना काम कास भी कर रहे हैं और इस बड़ी कवाई से जो परमेशुवर ने इनके जीवन में काम किया इसके लिए परमेशुवर का धनिवाद करते हैं आज हम इस गवाई को सुन दें मेरे वल्लो सारे नुझायम सी दी और मेरा नाम वरिंदर मसी है और इस पाई जी दा नाम सुखवंत सेंग या और असी पेंड वल्ले दे रैन वाले हैं और इनना दे जीवन दे विच परमेशन ने बहुत बड़ा काम कीता और इनना दे बड़ी बड़ी गवाई है जो आज जसी दसन जा रहे हैं और आज तो पांच साल पहला इनना दे जीवन दे विच एक बड़ी बड़ी बिमारी जो सी इनना दे श्रीर दे विच एंटर कीता जिदे कार्ण इन्हार दे शरीर दे वेच लेकु यह काफी सारी इनफेक्शन ओगी और इनफेक्शन ले कार्ण इन्हार जड़ा चाहला त्यूng काम जाना उखा चिवह लेकिन फिर भी ठोली दुवाई दरू लेकिन अपनी कम जानते रहे और नाल ळाल ट्रीटमेंट कर सातनार। और अप्र लेकिन वो काफी थारी बिमारी जो जो से होली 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 खाता श्रीच आये दे वेचवाध कि और जिने अधियो पाता जेण श्लमाने और शैड़। झाल और आई तो एक मीना पेला इनना दे जो सी शरीर दे वेचे काफी बिमारी ने अपना जड़ा वड़ा रूप ले लिया जड़े कार्ण ये बिलकुल भी चलना फिरना बंदो चुका सी इनना दा पेट जड़ा सी यो काफी फोल गया सी और इनना नूं साल हैं दे वेच प्रव कॉलम हों दे शी क्योंकि ये जबो भी थोड़ा ज़्य चाल दे शी और इनना चड़ जानदा सी वे नमारी फेफड़ां दिवेच जो सी वद गया सी और इनफ्ट्छन सारी फिफड़ां दे वेच तकरीबन सारी इनफेक्शन जड़ी शाती तक पहुंच चुकी से और ज़ दो इना नूं दस्या की तानूं मतलब अपना जो आ इस थे आके एडमिट होना पाएगा और पहला उनने रिपोर्ट्स दे बारे दस्या और काफी सारी रिपोर्ट आए ना पहला में करवा चुके सिया सब रिपोर्ट्स जदो तो बीमारी शुरू आई ना दे और यह बड़ बीमारी ते बीमारी एना दे वेच वाद दी गई मेडिसन लेंदे बावजूद भी पर लेकिन जदो एक मीना पहला यह डॉक्टर दे कोल गए और डॉक्टर ने रस्या की तोड़ी बीमारी जड़ी है काफी सारी इंफेक्शन बाद चुकी यह रिशा बाद चुका और एक वेच असी वेख सकते हैं कि काफी सारी जड़ी इंफेक्शन है वह वाद चुकी है काफी सारी इंफेक्शन जड़ी वाद चुकी है तुसी वेख सकते हैं इदर और बदन दे कार्न सारी इंफेक्शन है इंफेक्शन बदन दे कार्न इना इना चलना फिलना जड़ा सी बाहर निकलना बंद हो गया जिदे कार्ण इनना ने कमते जाना बंद करता और एक करवे ची रहें दे सी और जदो इनना ने एक्सरा जड़ाया ए डॉक्टर नूँ वखाई रिपोर्ट तो डॉक्टर ने इनना नूँ एड्मिट हों देले इसला देती और बोल्या कि तुसी एड्म अनने लहा कि बापिस आगे और किसे कार्ण ने इनना दी पत्नी जड़ी सी तरा साध्यकार आए और सानू इनना दे लात बारे दस या में गल कर दे है सी और असी इनानू परमिश्र दे सुब समाच चाहर दे बारे दस्या और जदो गल कर दे पए सी और उनने अपने कारसान नू बुलाया और बोला कि इनानू दस्या और जदो इनानू परमिश्र दे सुब समाच चाहर दे बारे दस्या खुश ख़वरी दे बारे दस्या और इना संडे सी और संडे दी मीटिंग दे लिए इननों सी बोल्या और त्यार हुए और जदो मीटिंग दे बेच्छाए और प्रमेश्र दे दास जी दे वल्लो इना देते प्रेयर हुए और फिर दे बाद इना नूं हलका मसूस होया और जदोकार दे वेचाए और पूरे तकरीबने एक हपते दे बाद इना ने फिर एक अल्टरा साउंड करवाई कि कल्टरा साउंड करवाई जदे वेचे इना दी 90 परसंट जो जड़ी इंफेक्शन दी रेशे दी बिमारी सी वो 90 परसंट जड़ी जा चुकी सी और जदे इना डॉक्टर नूं खाया और डॉक्टर भी हराम रह गया और इना बोलया कि ना तुसी एक अपते दे वेचे मे किमी हो सब्सक्राबाइब है लेकिन सच मुच्च दे परमेसर दे उस विश्वास नूँ दिता सि जोकि पर मेश नू पसां दे आ च्दे नाल पर मिश कम करते साधे जीन देवेचThis और सच मुझोज जो चलना फिरना इनने बांत सी तुरैन्टी ये चलना फिरना भी इनने शुरू करता और पर मिशन न इप!1 भी इनने डे रिपोर्ट क üzर वाई है नाली इनने अपना कमते जाना फिर तो शुरू करता और आज ये तड़ समने बिलकुल तांदरुस्तिया और परमिशन ने एपेट भी इना दा बिलकुल सही हो चुका जो अस बिमारी दे कारण काफी सारा फोल गया सी और अज बिलकुल सही है अपने काम कारते जा रहे है और चल फिर सकते है अगर आप अपने जिन्दके में परिशानों हो बीमारी ओमें हो तो आप रात ना कर रहे हो जा और किसे से करवा रहे हो फिर भी आप अच्छे नहीं हो पा रहे तो आप हमारे दी होए हैल्प लाइन नमबर के उपर कॉल कर सकते हो तो निश्चे पर मेश्वर आपको शिफा करेंगे आपको हर एक प्रॉब्लम से अजाद करेंगे आमेन ढ़ए तो बात बात डपको शिफर प्रॉब्लम से भी तो भी आपकॉल से अजाद universities